नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार breaking news अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। तिरंगे को लेकर दिए बयान से मुसीबत में महबूबा मुफ्ती, तीन नेताओं ने दे दिया पीडीपी से इस्तीफा। जी हां दोस्तों, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता टी एस बाजवा, वेद महाजन और हुसैन वफा ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। नेताओं ने इस्तीफा देने की वजह महबूबा मुफ्ती द्वारा कही गई बातों से पैदा हुए असहजता को बताया है। इन नेताओं ने महबूबा मुफ्ती को लिखे एक पत्र में कहा कि वह मुफ्ती के कुछ कार्यों और अवांछनीय कथनों से विशेष रूप से असहज महसूस करते हैं, जो देशभक्ति की भावनाओं को चोट पहुंचाते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि पीडीपी की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने शुक्रवार को कहा था कि जब तक जम्मू कश्मीर को लेकर पिछले साल 5 अगस्त को संविधान में किए गए बदलाव को वापस नहीं लिया जाता, तब तक उन्हें चुनाव लड़ने अथवा तिरंगा थामने में कोई दिलचस्पी नहीं है। दोस्तों, जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले संविधान के अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधानों को पिछले वर्ष अगस्त में समाप्त किए जाने के बाद से महबूबा मुफ्ती हिरासत में थी। रिहा होने के बाद पहली बार मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि वह तभी तिरंगा उठाएगी जब पूर्व राज्य का झंडा और संविधान बहाल किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री का बड़ा बयान, कहा देश के सभी नागरिकों को मुफ्त में मिलेगी इस महामारी की वैक्सीन। जी हां दोस्तों, केंद्रीय मंत्री प्रताप सारंगी ने कहा है कि देश के सभी नागरिकों को इस महामारी का टीका निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। प्रताप सारंगी बालासोर में एक चुनावी सभा के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। दोस्तों, उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार देश के सभी नागरिकों को इस महामारी का टीका मुफ्त लगवाएगी। bjp द्वारा bihar के लोगों को इस महामारी का टीका निःशुल्क उपलब्ध कराने की घोषणा के बाद विपक्षी दलों ने सत्तारूढ़ राजग पर महामारी को राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल करने का आरोप लगाया था, क्योंकि bihar में विधानसभा चुनाव का प्रचार जारी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, विजय माल्या से मिले 3600 करोड़ रुपए, 11000 करोड़ की रिकवरी अभी भी है बाकी। जी हां दोस्तों, भगोड़े शराब कारोबारी विजय माल्या को सुप्रीम कोर्ट से एक और झटका लगा है। सर्वोच्च न्यायालय ने सोमवार को माल्या की यूनाइटेड बेवरेज होल्डिंग लिमिटेड द्वारा कर्नाटक हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती देने के लिए दायर अर्जी खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट में किंगफिशर एयरलाइंस के बकाया की रिकवरी के लिए कंपनी को बंद करने पर रोक लगाने के आदेश के खिलाफ आए फैसले को चुनौती दी गई थी। दोस्तों, कोर्ट में सुनवाई के दौरान जस्टिस यू यू ललित की खंडपीठ ने कंपनी को राहत देने से इनकार कर दिया। वहीं वरिष्ठ अधिवक्ता मुकुल रोहतगी ने एसबीआई की अगुवाई में बैंकों के कंसोर्टियम का प्रतिनिधित्व करते हुए कोर्ट को सूचित किया।
फरार माल्या से करीब 3600 करोड़ रुपए की वसूली हो चुकी है, जबकि अभी भी 11000 करोड़ की वसूली बाकी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सरकार की सख्ती से सस्ता हो गया प्याज, लेकिन कारोबारी हुए नाराज। जी हां दोस्तों, प्याज की कीमतों पर सरकार के कदमों का असर दिखने लगा है। प्याज की रिटेल कीमतों में दस रुपए की कमी आ गई है। प्याज उत्पादक क्षेत्रों में भी कीमतों में गिरावट का ट्रेंड दिखा है। दोस्तों, महाराष्ट्र के लासलगांव, जो कि एशिया का सबसे बड़ा प्याज का थोक बाजार है, यहाँ पर प्याज की थोक कीमतें सिर्फ एक दिन में पांच रुपए से गिरकर इक्यावन रुपए प्रति किलो पर आ गई है। दोस्तों, सरकारी आंकड़ों के मुताबिक चेन्नई में प्याज की थोक कीमतें तेईस अक्टूबर को छिहत्तर रुपए से गिरकर छियासठ रुपए पर आ गई। इसी तरह मुंबई, बेंगलोर और भोपाल में भी थोक भाव पांच से छह रुपए घटकर सत्तर रुपए, चौसठ रुपए, चालीस रुपए प्रति किलो पर आ गए हैं। दरअसल दोस्तों, सरकार ने प्याज की स्टॉक लिमिट को भी तय कर दिया है। इसके तहत थोक और खुदरा व्यापारियों के लिए अलग अलग स्टॉक लिमिट तय की गई है। सरकार ने थोक विक्रेताओं के लिए प्याज की स्टॉक लिमिट को 25 मैट्रिक टन और खुदरा व्यापारियों के लिए 2 मैट्रिक टन निर्धारित कर दिया है। ये स्टॉक लिमिट शुक्रवार 23 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर 2020 तक प्रभावी रहेगी। इसी वजह से प्याज के दामों में यह कमी आई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, bihar चुनाव 2020 प्रचार के अंतिम दिन तेजस्वी ने खेला जाति कार्ड, मंच से सवर्णों को लेकर कह दी बड़ी बात। जी हां दोस्तों, bihar विधानसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए प्रचार का काम खत्म हो गया है। सोमवार को चुनाव प्रचार के अंतिम दिन भी नेताओं और राजनीतिक दलों के बीच आरोप प्रत्यारोप लगाने का दौर जारी रहा। इसी कड़ी में रोहतास में अपनी जनसभा में महागठबंधन के सीएम उम्मीदवार और आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव ने मतदान के महज एक दिन पहले इशारे इशारे में जाति कार्ड खेल दिया। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार तेजस्वी यादव ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि लालू यादव का राज था तो गरीब सीना तानकर बाबू साहब के सामने चलते थे। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार आएगी तो हम सब लोगों को साथ लेकर चलेंगे। इसके अलावा तेजस्वी ने अपने चिर परिचित अंदाज में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा कि उन्हें एक और मौका क्यों दे, जिन्होंने न तो रोजगार दिया और न ही राज्य से गरीबी हटाई। दोस्तों, तेजस्वी ने कहा कि नीतीश कुमार लॉकडाउन में बाहर फंसे बिहारियों को राज्य वापस लाने में असफल रहे। उन्होंने उनसे कहा था कि जहां है वहीं रहें। दरअसल दोस्तों, पूरे भाषण में गौर करने वाली बात बाबू साहब थी। जी हां दोस्तों, bihar में राजपूत जाति के लोगों को बाबू साहब कहा जाता है। तेजस्वी के दबी जुबान में सवर्णों पर दिए गए इस बयान ने चुनावी माहौल को गर्म कर दिया है। इससे तेजस्वी के विरोधियों को उन पर हमला बोलने का मौका मिल गया। bjp ने तेजस्वी पर चुनाव को जाति के आधार पर बांटने का आरोप लगाया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री अजीत पवार इस महामारी के पॉजिटिव पाए गए, मुंबई के अस्पताल में हुए भर्ती। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और एनसीपी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार इस महामारी से संक्रमित पाए गए हैं। इस महामारी की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद अजीत पवार को एहतियात के तौर पर मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट करके दी। दोस्तों, अजीत पवार ने अपने ट्वीट पर मराठी में लिखा, मेरा इस महामारी का टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव है और मेरी तबीयत ठीक है। एहतियात के तौर पर डॉक्टर की सलाह पर ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती हूँ। उन्होंने दूसरे ट्वीट में कहा कि राज्य के नागरिक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं सहित राज्य के सभी राजनीतिक दलों के नेताओं को बताना चाहता हूँ कि चिंता की कोई बात नहीं है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, uddhav thackeray के गांजे की खेती वाले कमेंट पर भड़की कंगना, लगाई ट्वीट की झड़ी। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना राणावत ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray के उस बयान पर पलटवार किया है जिसमें उन्होंने कहा था कि हम अपने घरों में तुलसी उगाते हैं, गांजा नहीं। इसके बाद कंगना ने ट्वीट कर uddhav thackeray को जवाब दिया और कहा कि जनसेवक होकर आप इस तरह के तुच्छ झगड़ों में शामिल हो रहे हैं। दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, दशहरा भाषण के दौरान uddhav thackeray ने किसी का नाम लिए बगैर कहा कि कुछ लोग मुंबई रोजी रोटी के लिए आते हैं और इसे पीओके कहते हैं। यहाँ हर जगह ड्रग्स लेने वाले लोग हैं। वे कुछ इस तरह की तस्वीर बनाना चाहते हैं। वे नहीं जानते हैं कि हम अपने घरों में तुलसी उगाते हैं, गांजा नहीं। गांजे के खेत आपके राज्य में है। दोस्तों इसके बाद कंगना रनावत का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया और उन्होंने ट्वीट्स की झड़ी लगा दी। कंगना ने लिखा कि मुख्यमंत्री जी आप बहुत ही तुच्छ व्यक्ति हैं। हिमाचल को देवभूमि कहा जाता है। यहाँ बहुत ज़्यादा मंदिर है और हिमाचल में क्राइम रेट शून्य है। हाँ, यहाँ की ज़मीन बहुत उपजाऊ है और यहाँ सेब, कीवी, अनार और स्ट्रॉबेरी कुछ भी उगा सकते हैं। उन्होंने आगे और लिखा, आप एक ऐसे नेता हैं जिसका नजरिया एक ऐसे राज्य को लेकर तामसिक, अदूरदर्शी और कम जानकारी वाला है जो भगवान शिव और मां पार्वती का निवास स्थान होने के साथ साथ मां मार्कंडेय, मनु ऋषि जैसे कई महान संतों का निवास स्थान रह चुका है और पांडवों ने निर्वासन के लंबा समय हिमाचल प्रदेश में बिताया था और आप उस जगह के लिए इस तरह के अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपको खुद पर शर्म आनी चाहिए। आप एक जनसेवक होकर तुच्छ झगड़ों में शामिल हो रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र में इस महामारी का टेस्ट कराना हुआ सस्ता, अब चुकाने पड़ेंगे मात्र इतने रुपए। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार ने प्राइवेट लैब में किए जाने वाले इस महामारी की टेस्ट दरों में एक बार फिर कटौती की है। सरकार ने जांच दरों में लगभग दो सौ रुपए प्रति टेस्ट की कटौती कर दी है। दोस्तों महाराष्ट्र सरकार ने साफ कर दिया है कि प्राइवेट लैब इससे अधिक कीमत नहीं ले सकती। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि टेस्ट की दरों को कम करके आम आदमी को राहत देने की कोशिश की गई है। दोस्तों लैब जाकर जांच कराने की फीस बारह सौ रुपए की जगह है नौ सौ अस्सी रुपए तय की गई है। इसके अलावा घर से नमूने लेकर जांच करने की फीस अट्ठारह सौ रुपए तय की गई है। पहले इसकी कीमत दो हजार रुपए थी। इसके बाद दोस्तों अब जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी की स्थिति। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं भारत की। दोस्तों भारत में अब तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा अस्सी लाख के पास जा पहुंचा है। वहीं दोस्तों इस महामारी से मरने वालों का आंकड़ा एक लाख उन्नीस हजार को पार कर गया है। दोस्तों इस महामारी से सबसे ज्यादा प्रभावित राज्य महाराष्ट्र है, जहां पर सोलह लाख पैंतालीस हजार से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक सामने आ चुके हैं।
इसके बाद में दोस्तों आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, केरला, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, तेलंगाना, bihar, असम, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश आदि राज्यों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों अब जान लेते हैं क्या है पूरी दुनिया की स्थिति। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक ज़रूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है पूरी दुनिया की स्थिति। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा चार करोड़ तीस लाख तियालीस हजार को पार कर गया है, जबकि मौतों का आंकड़ा ग्यारह लाख चौवन हजार को पार कर गया है। दोस्तों पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा प्रभावित देश अमेरिका है, जहां पर सतासी लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक सामने आ चुके हैं। दूसरा नंबर दोस्तों भारत का है, जबकि तीसरा नंबर ब्राजील का है। ब्राजील में तिरपन लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक सामने आ चुके हैं। दोस्तों इन तीनों देशों के बाद में Russia, France, Argentina, Spain, Colombia, Mexico, Peru, United Kingdom, South Africa, Iran, Italy, Chile, Iraq आदि देशों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इस महामारी पर WHO प्रमुख का बड़ा बयान, तमाम देशों से की अपील। जी हां दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन प्रमुख ने इस महामारी वैक्सीन बनाने के लिए सभी देशों की एकजुटता का आह्वान किया है। उन्होंने दुनिया भर में लगातार बढ़ रहे इस महामारी के मामले को लेकर चिंता जताई है। बर्लिन में तीन दिवसीय विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन के उद्घाटन के दौरान वीडियो संबोधन में WHO प्रमुख टेड्रोस एडहोम घेब्रिसिस ने कहा कि इस महामारी से उभरने का एकमात्र तरीका सभी देशों का एक साथ आना है। उन्होंने कहा कि सक्षम देशों को यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि गरीब देशों के पास भी वैक्सीन पहुंचे। यह स्वाभाविक है कि देश पहले अपने नागरिकों की रक्षा करना चाहते हैं, लेकिन जब हमारे पास प्रभावी टीका हो तो हमें इसका प्रभावी रूप से उपयोग करना चाहिए। ऐसा करने का सबसे अच्छा तरीका सभी देशों में टीकाकरण करना है। उन्होंने कहा कि टीका राष्ट्रवाद महामारी को लंबा खींच सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दशहरे के बाद बेहद खतरनाक हुई दिल्ली की हवा, AQI 520 पर पहुंचा। जी हां दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली में विजयादशमी समारोह के बाद हवा की गुणवत्ता ज्यादा खराब हो गई। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड CPCB के आंकड़ों के अनुसार ITO में एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI 307 दर्ज किया गया। दोस्तों सोमवार यानी कि 26 अक्टूबर को इंडिया गेट, अक्षरधाम और ITO के पास आसपास के इलाकों में स्मोक के कारण लोगों को सांस लेने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। दिल्ली के आनंद पर्वत और अशोक विहार इलाके में प्रदूषण का स्तर सबसे खतरनाक दर्ज किया गया। दोस्तों अशोक विहार में तो AQI का स्तर 520 दर्ज किया गया, जो कि बेहद चिंताजनक है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार। जानिए अगले 24 घंटे और पिछले 24 घंटों के मौसम समाचार। दोस्तों बीते 24 घंटों की बात की जाए तो बीते 24 घंटों के दौरान उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, असम के पश्चिमी जिलों, सिक्किम और गोवा में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। शेष पूर्वोत्तर भारत, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, तमिलनाडु, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में भी हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई है। दोस्तों, दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में प्रदूषण अधिकांश स्थानों पर बेहद खराब श्रेणी में दर्ज किया गया। वहीं दोस्तों, आगामी 24 घंटे के मौसम पूर्वानुमान की बात की जाए तो अगले 24 घंटों के दौरान दक्षिणी तमिलनाडु, केरल और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर तेज बारिश की संभावना है। पूर्वोत्तर भारत, तटीय कर्नाटक, दक्षिणी मध्य महाराष्ट्र और दक्षिणी कोंकण गोवा में हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। इसके अलावा दोस्तों बात की जाए दिल्ली की तो दिल्ली और एनसीआर में अधिकांश स्थानों पर प्रदूषण बेहद खराब श्रेणी में रहेगा। एक दो जगहों पर यह वायु गुणवत्ता सूचकांक बेहद खतरनाक श्रेणी में भी हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों उत्तरी भारत में मौसम शुष्क रहेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिवाली से पहले फिर सस्ता हुआ सोना चांदी, जानिए आज के ताजा दाम। जी हाँ दोस्तों, दिवाली से पहले सोने और चांदी की कीमतों में एक बार फिर गिरावट देखने को मिली है। MCX पर सोने का दिसंबर वायदा दो सौ रुपए कमजोर होकर पचास हजार छह सौ तीस रुपए पर पहुंच गया। बीते ट्रेडिंग सेक्शन में MCX पर गोल्ड वायदा पचास हजार आठ सौ उनचालीस रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हुआ था। वहीं दोस्तों बात की जाए दिल्ली सराफा बाजार की तो दोस्तों दिल्ली सराफा बाजार में 10 ग्राम सोने का दाम बावन हजार नौ सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर रहा। वहीं दोस्तों चांदी की बात की जाए तो चांदी की कीमत तेरह सौ पचास रुपए कम होकर बासठ हजार पाँच सौ पैंतालीस रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इस्लामोफोबिया मामला, फ्रांस के राष्ट्रपति ने इमरान खान को दिया करारा जवाब, बंद कर दी बोलती। जी हां दोस्तों, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो ने इस्लाम पर हमला करने के आरोप पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान को करारा जवाब दिया है। उन्होंने अंग्रेजी और उर्दू में ट्वीट कर कहा कि शांति की भावना में सभी मतभेदों का सम्मान करते हैं। इससे पहले पाकिस्तान पीएम ने ट्वीट कर इमैनुअल मैक्रो पर इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देने का आरोप लगाया था। इसके बाद इमैनुअल मैक्रो ने ट्वीट कर कहा कि हम सभी ऐसा नहीं होने देंगे, हम शांति की भावना में सभी मतभेदों का सम्मान करते हैं, हम अभद्र भाषा को स्वीकार नहीं करते और तर्कसंगत बहस का बचाव करते हैं। हम हमेशा मानवीय गरिमा और सार्वभौमिक मूल्यों के लिए खड़े रहेंगे। दरअसल दोस्तों इमरान खान ने उनके ऊपर आरोप लगाया था कि राष्ट्रपति मैक्रो रेसिज्म और ध्रुवीकरण हटाने की बजाय अतिवादियों को हीलिंग टच और अस्वीकृत स्थान देने में लगे हैं, जो अनिश्चित रूप से उनकी कट्टरवादी सोच को दिखाता है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है। इसके बाद राष्ट्रपति मैक्रो ने उनके लिए यह ट्वीट किए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रवीना टंडन ने बर्थडे पर फैंस को दिया सरप्राइज, केजीएफ चैप्टर 2 से फर्स्ट लुक जारी। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेत्री रवीना टंडन सोमवार को 46 साल की पूरी हो गई है। इस अवसर पर उन्होंने फिल्म केजीएफ चैप्टर 2 से अपना पहला लुक शेयर किया है। अभिनेत्री ने अपने इंस्टाग्राम पर फिल्म से अपना पहला लुक शेयर किया, जिसमें वह लाल साड़ी में बैठी नजर आ रही है। दोस्तों उन्होंने इसमें लिखा, केजीएफ।
चैप्टर टू से रमिका सेन केजीएफ टीम को इस तोहफे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इससे पहले दोस्तों संजय दत्त ने भी फ़िल्म से अपने किरदार अधीरा का लुक साझा किया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर। Punjab national bank scam Nirav Modi को लगा बड़ा झटका। ब्रिटिश कोर्ट ने सातवीं बार खारिज कर दी जमानत याचिका। जी हाँ दोस्तों, ब्रिटेन की एक अदालत ने सातवीं बार भारत के भगोड़े कारोबारी नीरव मोदी की जमानत याचिका खारिज कर दी है। नीरव मोदी भारत में पंजाब नेशनल बैंक से दो अरब डॉलर यानी कि चौदह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक के लोन की धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले का आरोपी है और उसे भगोड़ा घोषित किया जा चुका है। उसने अपने प्रत्यार्पण के आदेश के खिलाफ ब्रिटेन की अदालत में चुनौती दी थी। दोस्तों, नीरव मोदी इस समय दक्षिण पश्चिम लंदन की जेल में बंद है। यह मामला भारत की दो जाँच एजेंसियाँ, केंद्रीय जाँच ब्यूरो और सतर्कता निदेशालय ने दायर किया था। आरोप है कि मोदी ने भारतीय बैंक के फर्जी सहमति पत्र दिखाकर बैंकों से लोन लिए और फिर उस धन की हेराफेरी की। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों, अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज़ गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत में पहला मोबाइल फ़ोन कौन सी कंपनी ने बनाया और लॉन्च किया था? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं उस कंपनी का नाम जिसका कि पहला भारतीय फ़ोन था तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में उस कंपनी का नाम लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज़ गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। जय हिंद, जय भारत।